सबसे पहले तो सभी को जैश्री राम मेरा नाम है शबनमशेक मैं मुंबई से आयोध्या पैदल यात्रा के लिए निकली हूँ और मुझे आज 7 डेज हो चुके हैं और मैं आयोध्या जा रही हूँ श्री राम जी के दर्शन के लिए जसा आप लोगों को पता है 22 जैनेवरी क को वहाँ पर उटगाटन होने वाला है लेकिन हम 21 डिसमबर 2023 को निकले हैं तो हमें नहीं लगता कि हम 22 जनवरी तक पहुचेंगे लेकिन हमारा प्रयतना है कोशिश है कि हम जितना जल्दी हो सके पहुचे वहाँ पर लेकिन इतना पता है कि हम 22 जनवरी तक इतना दूर का पर नहीं तैय कर पाएंगे लेकिन हमें एक मैना लगे दो मैना लगे तीन मैना लगे हम दर्शन करके ही वापस लोटेंगे मुंबई आज आप एक मुश्लिम तरुनी है और यहां में से आई जा रहे हैं देखिए मैं तो हमेशा से यही बोलते आ रही हूं कि प्रभुश्री प्रभुश्री राम जी को मानने के लिए हिंदू होना जरूरी नहीं है एक अच्छा व्यक्ति एक अच्छा इंसान नेक दिल इंसान होना जरूरी है प्रभुश्री राम जी तो सबके हैं पुरे भारत के भारत में जो बच्चा-बच्चा है ना सबके एक गाना भी है ना म तो मुझे बहुत ज़ादा प्राउट फील हुआ, सोशल मीडिया पे कुछ लोग है जो नेगेटिव कॉमेंट्स करते हैं, मेसेज़स करते हैं, वो से सोशल मीडिया तक सीमित है, ग्राउंड लेवल पे तो हमें कुछ और ही देखने मिल रहा है, नो हेट, नाथिंग, सब लोग आपस में प्यार कर रहें, साथ में नारे लगा रहें, हमर स्वागत कर रहें, सत्कार कर रहें, और क्या चाहिए? मैं पस इतना ही बोलूँगी, पूरे भारत देश वालोगों की भाई, 22 जैनवरी एक इतिहासिक डे है, और 23 जैनवरी को मेरा बड़े भी है, चुल मैं, और 22 जैनवरी के दिन, सब लोग में को ऐसा लगता है, कि अपने घर पे भगवा जंडा लगाने वाले, क्योंकि मेरे फ्रेंड्स लोग भी ऐसे बातचीत कर रहते हैं, और जगा जगा पर जो भी सुविदाए होंगी, मेरे दोस्तों की बता रही थी, कि वो सारी चीज़े करने वाले है, खाना, पीना, जशन का महल होगा, राम जी के दुन में सब मगन होंगे, मतलब भक्ती का महल होगा, एक ह हे आ हे, TTV News Network, अनापन बगताहा, DTV News Marathi